हेलो स्टूडेंट्स, क्या आप BPSC 67 PT की तैयारी करना चाहते हैं? आप में से कई सारे ऐसे स्टूडेंट भी होंगे जो बिल्कुल नए होंगे। इसके साथ कई सारे ऐसे भी स्टूडेंट होंगे जो बहुत बार तैयारी करने के बाद भी सफलता प्राप्त नहीं हुई होगी। हालांकि कोशिश में कमी नहीं होगी, अलग-अलग जगह से कई सारी Book list का अंबार लगा देना और आप वहाँ से भी सही तरीके के चीज़ों का चुनाव नहीं कर पाते होंगे। तो आइए वीडियो को एंड तक देखिए। हम आपके साथ ऐसे तीन Book list का किताबों को शेयर करना चाहते हैं जिससे आपको जो भी तैयारी है वह 90% तक हो जाएगी और आप बहुत आसानी से एग्ज़ाम निकालने की स्थिति में होंगे। क्या आप चाहते हैं? तो आइए हमारे साथ आप लोग ज्वाइन कीजिए। देखिए इन तीनों में से आपको किसी को भी मिस नहीं करना है। पहले किताब अधिकांश लोग जानते होंगे, जो स्टूडेंट आज तैयारी कर रहे हैं या नए हैं या पुराने, लेकिन उन लोगों को सबको ये किताब जिसके बारे में मैं बताने जा रही हूँ उनके बारे में अधिकांश लोग जानते होंगे। लूसेंट, लूसेंट वह किताब है जिसके अंदर बीपीएससी के स्तर की लगभग सभी जानकारी उपलब्ध है। मैंने जैसे ही लूसेंट बोला होगा सारे लोग समझ गए होंगे कि मैं किस किताब के बारे में बात कर रही हूँ। और चूँकि वह पॉइंट फॉर्म में होता है तो आप लोगों में को याद करने में भी वहाँ से आसानी होती होगी। तो लूसेंट को आप दो बार, तीन बार, बार बार, जितनी बार हो सके पढ़कर पूरी तैयारी से याद कर लेना है। और अधिकांश सवाल इस बार के सिक्सटी सिक्स बीपीएससी को अगर आप देख लें, अधिकार, अधिकांश सवाल वहाँ से ही आए हैं और आप आराम से उसे निकाल सकते हैं। जब आप लूसेंट को कर लेंगे उसके बाद दूसरा नंबर आता है हमारा घटना चक्र। क्या आता है हमारा दूसरा? घटना चक्र। घटना चक्र की किताबें आती हैं जो बीपीएससी, यूपीएससी और बहुत सारे ऐसा एग्ज़ाम की प्रीवियस ईयर की किताब है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस का क्वेश्चन बैंक है, वहाँ से आप सभी सब्जेक्ट का अलग-अलग किताब ले सकते हैं। हर सब्जेक्ट के किताब में उसके चैप्टर वाइज बांट दिया गया है, जिसके कारण आप अगर वहाँ से सवाल बना लेते हैं तो उसके नीचे जो एक्सप्लेनेशन है, जो भी विस्तार उस सवाल में है, बारे में लिखा गया है, उससे अच्छे से पढ़ लेते हैं। हमें पढ़ना है लूसेंट और हमारा दूसरा है घटना चक्र। यदि हम दोनों अच्छे से पढ़ लेते हैं तो हमारे भाषा में उसी शब्द को जितना बार भी पूछा जाए एग्ज़ाम में तो दूसरे क्वेश्चन फॉर्म में आपके सामने आता तो है, लेकिन चीज़ें कहीं ना कहीं वही होती है और उससे रिलेटेड, उससे संबंधित जो भी व्याख्या है हम उस, उसे बहुत काम की है। और अब हमको ध्यान देने की बात यह है कि हमारा तीसरा जो पास करने के सबसे महत्वपूर्ण होता है वह क्या होता है? करेंट अफेयर्स। क्या मैंने बोला? Current affairs. Current affairs आपको पूरे साल को लेना है। पूरे साल की जो भी करेंट अफेयर्स आ जाती है वह एग्जामिनेशन के एक महीने या पैंतालीस दिन पहले आ जाती है। हाँ, ऑलमोस्ट एक एक महीने या पैंतालीस दिन में आ जाती है। वहाँ पर आप दो या तीन अलग अलग पब्लिकेशन का करेंट अफेयर्स खरीद लें और उनको दो बार, तीन बार, बार बार, जितनी बार आपका कॉन्सेप्ट क्लियर ना हो जाए तब तक सारे स्टूडेंट को करेंट अफेयर्स से संबंधित समस्या भी ईज़िली दूर कर लेनी है। और आप इन तीन ही किताब की मदद से अपने एग्ज़ाम को पूरी तरीके से क्वालिफाई करने की स्थिति में आ जाएंगे। कई सारे सफल छात्र आज इस तरह के पढ़ाई करके एग्ज़ाम क्वालिफाई कर चुके हैं। आप भी कर सकते हैं।